दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि तेजस फाइटर जेट हमारे देश का एक होम ग्राउंड फाइटर जेट है और एक फाइटर जेट को आज की एज में एक बेहतर beyond visual range air to air missile की ज़रूरत होती है। हमारे तेजस एयरक्राफ्ट के लिए हमारी अस्त्र मिसाइल अवेलेबल है, जो कि 110 किलोमीटर की रेंज पर फाइटर जेट्स को टारगेट कर सकती है। लेकिन जो हमारा Tejas mark one A fighter jet होगा, वो एक ई एस रडार के साथ आएगा और वो इससे भी ज़्यादा लंबी दूरी की रेंज वाली मिसाइल को इंटीग्रेट कर सकेगा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे अमेरिका की AIM-120D missile हमारे फाइटर जेट के लिए एक बहुत अच्छी ऑप्शन हो सकती है, जो कि एक 180 किलोमीटर की रेंज वाली मिसाइल है। और ये भी बात करेंगे कि कैसे ये हमारे Tejas mark one A fighter jet के साथ इंटीग्रेट की जा सकती है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अमेरिका ने हमारे देश को उनका surface to air missile defence system N A S M S two offer किया है, लेकिन हमारे देश ने इस वेपन सिस्टम की डील को रिजेक्ट कर दिया था। लेकिन इस सिस्टम के साथ हमें दो बहुत इंपॉर्टेंट वेपन सिस्टम मिलने वाले थे, जो कि थे AIM-120C7 missile और AIM-120C8 missiles. ये अमेरिका की advanced beyond visual range air to air missiles हैं और इन्हीं मिसाइल्स को अमेरिका अपने फाइटर जेट्स के ऊपर भी इस्तेमाल करता है। इससे ऐसा पता चलता है कि अमेरिका ने ऐसी beyond visual range air to air missiles की सेल को भारत को अप्रूव कर दिया है और अगर भारत ऐसी मिसाइल्स को खरीदना चाहे तो उसे मिल सकती है। हमारे Tejas mark one A fighter jet में एक इजरायली ए एस रडार का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि इतनी लंबी दूरी की मिसाइल को सपोर्ट कर सकेगा। अभी हमारे Tejas mark one A fighter jet के साथ अस्त्र मिसाइल को इंटीग्रेट किया जाएगा, जो कि फिलहाल 110 किलोमीटर की रेंज के ऊपर काम कर सकती है। इसका एक इम्प्रूव्ड वेरिएंट अस्त्र मार्क टू बनाया जा रहा है, जिसकी डेवलपमेंट को लेकर अभी कोई भी क्लियर जानकारी नहीं दी जा रही है। इससे पहले हम आपको बता चुके हैं कि इस मिसाइल की डेवलपमेंट बहुत हद तक कंप्लीट हो चुकी होगी, लेकिन इसको लेकर कोई भी नई अपडेट सामने नहीं आई है, तो इसीलिए हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि ये मिसाइल अभी तैयार है या नहीं। तो इसी बात को ध्यान में रखकर हम American air to air missile को कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि रशिया को छोड़कर अमेरिका ही एक ऐसा देश है जिसके पास इतनी केपेबल मिसाइल्स हैं। और यहाँ पर आपको बता दें कि अमेरिका ऐसी मिसाइल्स के मामलों में रशिया से भी ज़्यादा बेहतर है और अभी तक हमारा देश कोई भी American air to air missile का इस्तेमाल नहीं करता है। और अगर ये मिसाइल हमारे देश में आ जाती है तो ये हमारे देश की कैपेबिलिटी को बहुत ज़्यादा बूस्ट करेगी और हम अमेरिकन फाइटर जेट्स के साथ बेहतर तौर पर काम कर सकेंगे।
हमारा Tejas mark one A fighter jet एक Israeli E L A ELTA twenty fifty two A S A fire control radar के साथ आएगा, जिसे कि पहले ही अमेरिकन AMRAAM मिसाइल के साथ इंटीग्रेट किया जा चुका है। इसी रडार का इस्तेमाल इजरायली फाइटर जेट भी करते हैं और इसी रडार के साथ Israeli beyond visual range air to air missiles और अमेरिकन AMRAAM मिसाइल को भी इंटीग्रेट किया जा चुका है। इसके साथ ही South Korean F A fifteen light attack aircraft को भी E L M twenty thirty two multi mode planar array fire control radar के साथ इंटीग्रेट किया गया है, जो कि American A I M one twenty AMRAAM missile को अपनी main beyond visual range air to air missile के तौर पर इस्तेमाल करता है। यही रडार हमारे basic Tejas mark one variant में इस्तेमाल किया जाता है, जिससे ऐसा पता चलता है कि हमारा तेजस एयरक्राफ्ट हर तरह की AMRAAM मिसाइल का इस्तेमाल कर सकता है। यहाँ पर आपको बता दें कि इस मिसाइल को इंटीग्रेट करने के लिए हमें अमेरिकन क्लियरेंस लेने में भी ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगी, क्योंकि AMRAAM फैमिली की मिसाइल्स बहुत सारे नॉन अमेरिकन फाइटर जेट्स के साथ इंटीग्रेट की जा चुकी हैं। इस मिसाइल को साब ग्रिपन और यूरो फाइटर टाइफून के साथ भी इंटीग्रेट किया जा चुका है। तो ऐसी पॉसिबिलिटी बहुत कम है कि अमेरिका इस मिसाइल की इंटीग्रेशन को लेकर मना करेगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि हमारी अस्त्र मिसाइल के होते हुए भी हमें अमेरिकन AMRAAM मिसाइल की ज़रूरत क्यों है, तो उसका भी एक कारण है। कारण ये है कि अभी हमारा देश केवल अस्त्र मार्क वन मिसाइल को मैन्युफैक्चर कर रहा है, जो कि American A I M one twenty C five missile के साथ कंपेरेबल है। लेकिन अभी भी ये मिसाइल केवल सू थर्टी एम के एयरक्राफ्ट को ही मिली है और इसे L C Tejas mark one aircraft के साथ इंटीग्रेट होने में काफ़ी समय लग जाएगा। और इसके जो एडवांस्ड वेरिएंट हैं, जो कि अस्त्र मार्क टू और अस्त्र मार्क थ्री हैं, उसको बनने में भी काफ़ी समय लग जाएगा और उनके तैयार होने के बाद भी इस एयरक्राफ्ट के साथ उनकी इंटीग्रेशन में काफ़ी समय लग जाएगा। लेकिन अभी जो तैयार हमारे पास अस्त्र मार्क वन मिसाइल अवेलेबल है, उसको अगर हम American A I M one twenty C seven और सी एट मिसाइल के साथ कंपेयर करें तो ये दोनों मिसाइल्स हमारी अस्त्र मिसाइल के मुकाबले में ज़्यादा सुपीरियर हैं। तो इसीलिए जब तक हमारी अस्त्र मार्क वन मिसाइल को मास प्रोड्यूस नहीं किया जाता है और यहाँ अस्त्र मार्क टू और मार्क थ्री वेरिएंट तैयार नहीं हो जाते हैं, तो तब तक हमें किसी विदेशी बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल को हमारे तेजस एयरक्राफ्ट के साथ इंटीग्रेट करना होगा। और यहाँ पर American A I M one twenty D missile बहुत अच्छी ऑप्शन हो सकती है। A I M one twenty D missile एक टू वे डाटा लिंक के साथ आती है, इसमें ज़्यादा एक्यूरेट नेविगेशन है और इसके साथ ही इसका नो एस्केप जोन भी काफ़ी बड़ा कर दिया गया है और इसमें हाई ऑफ बोर साइट कैपेबिलिटी भी है। इस मिसाइल की मैक्सिमम स्पीड मैक फोर की है और इस मिसाइल की मैक्सिमम रेंज 160 किलोमीटर से लेकर 180 किलोमीटर तक की है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।